हेलो दोस्तों, Smartphonekey चैनल में मैं आपका करता हूं दोस्तों स्वागत। दोस्तों, यदि आप indianbank में अकाउंट खुलवाना चाहते हैं तो आपको जो है indianbank का ये अकाउंट ओपनिंग फॉर्म भरना होगा। तो अभी की वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं कि indianbank का अकाउंट ओपनिंग फॉर्म आप कैसे भर सकते हैं। तो चलिए बिना देरी करते हुए वीडियो को शुरू करते हैं। जैसे कि आप यहाँ लिखा हुआ पढ़ सकते हैं indianbank डेट, आप जिस दिन इस फॉर्म को बैंक में जमा कराएंगे उस दिन की डेट यहाँ आपको लिख देनी होगी। ब्रांच नेम, आप indianbank की जिस ब्रांच में आप अकाउंट खुलवा रहे हो उस ब्रांच का नेम यहाँ आपको लिख देना है। एप्लीकेशन टाइप में आपको न्यू पे टिक कर देना है। पर्सनल डिटेल, नेम, यहाँ जो है आपको अपना नेम यहाँ आपको लिखना होगा। आपके नेम में जो फर्स्ट नेम आता है वो यहाँ आपको लिखना है। आपके नेम में जो मिडिल नेम आता है वो यहाँ आपको लिखना होगा। आपके नेम में जो लास्ट नेम आता है वो यहाँ आपको लिख देना है। इसके बाद आप नीचे जाएंगे तो यहाँ आप लिखा हुआ पढ़ सकते हैं डेट ऑफ बर्थ। यहाँ जो है आप अपनी डेट ऑफ बर्थ यहाँ आपको लिख देनी है। जेंडर, यदि आप मेल है तो मेल पे टिक कीजिए, यदि आप फीमेल है तो फीमेल पे टिक कीजिए। मैरियल स्टेटस, यदि आप मैरिड तो मैरिड पे टिक कीजिए, यदि आप अनमैरिड है तो अनमैरिड पे टिक कीजिए। नेम ऑफ फादर, यहाँ जो है आपको अपना फादर का नेम यहाँ आपको लिख देना होगा। इलिटरेट, यदि आप इलिटरेट हैं तो येस पे टिक कीजिए, यदि आप इलिटरेट नहीं है तो नो पे टिक कीजिए। नेशनलिटी में आपको इंडियन पे टिक कर देना है। ऑक्यूपेशन टाइप, आप जिस ऑक्यूपेशन से आते हैं आपको उस ऑक्यूपेशन पे यहाँ आपको टिक कर देना है। मंथली इनकम, यहाँ जो है आपकी जो भी मंथली इनकम है वो यहाँ आपको लिखना होगा। रिलीजन, आप जिस रिलीजन से आते हैं आपको उस रिलीजन पे यहाँ आपको टिक कर देना है। कैटेगरी, आप जिस कैटेगरी से आते हैं आपको उस कैटेगरी पे यहाँ टिक कर देना होगा। पर्सनल विद डिसेबिलिटी, आपको कोई डिसेबिलिटी है तो येस पे टिक कीजिए, डिसेबिलिटी नहीं है तो नो पे टिक कीजिए। एजुकेशन क्वालिफिकेशन, आपकी जो एजुकेशन क्वालिफिकेशन हुई है आपको उस हिसाब से यहाँ टिक करना होगा। फिर आप नीचे आएंगे तो यहाँ आप लिखा पढ़ सकते हैं सिटी ऑफ बर्थ, यहाँ जो है आपको अपनी सिटी ऑफ बर्थ यहाँ लिख देनी है। सिटीजनशिप में आपको इंडियन लिख देना है। Country of tax resident in India only, तो यहाँ आपको येस पे टिक करना है। पैन, यहाँ जो है आपको अपने पैन कार्ड का पैन नंबर यहाँ आपको लिख देना है। फिर आप नीचे आएंगे तो यहाँ आप लिखा हुआ पढ़ सकते हैं कॉन्टैक्ट डिटेल, आपको जो है यहाँ अपना मोबाइल नंबर यहाँ आपको लिख देना है। यहाँ जो है आपका कोई ऑल्टरनेट मोबाइल नंबर है, कोई दूसरा मोबाइल नंबर है तो वो यहाँ आप लिख सकते हैं अपना दूसरा मोबाइल नंबर। ईमेल आईडी, यहाँ जो है आपको अपनी ईमेल आईडी यहाँ आपको लिख देनी है। फिर आप नीचे आएंगे तो यहाँ आप लिखा हुआ पढ़ सकते हैं proof of identity address, proof of identity और साथ में आपको एड्रेस का प्रूफ देने की जरूरत है। आपके पास इनमें से जो भी डॉक्यूमेंट है उस डॉक्यूमेंट पे यहाँ आपको टिक कर, आप जो भी डॉक्यूमेंट देंगे उस डॉक्यूमेंट पे टिक कर उस डॉक्यूमेंट का आइडेंटिफिकेशन नंबर यहाँ आपको लिखना होगा। मान लीजिए यदि आप आधार कार्ड देंगे तो यहाँ आपको आधार पे टिक कर यहाँ जो है आपको अपने आधार कार्ड का आधार नंबर यहाँ आपको लिख देना होगा। इसके बाद आपको चलना है नेक्स्ट पेज की तरफ। नेक्स्ट पेज पर आ जाने के बाद यहाँ आप लिखा हुआ पढ़ सकते हैं एड्रेस डिटेल। आप जो यहाँ एड्रेस देने वाले हैं उस एड्रेस पे आप करंटली रह रहे हैं तो यहाँ आपको करंट पे टिक कर देना होगा। जो आप यहाँ एड्रेस देने वाले हैं उस एड्रेस पे आप रेजिडेंशियली रह रहे हैं तो आपको रेजिडेंशियल पे टिक कर देना होगा। इसके बाद यहाँ जो है आपको अपना एड्रेस यहाँ आपको लिख देना है। एड्रेस लिख देने के बाद यहाँ जो है आपको अपना सिटी यहाँ आपको लिख देना होगा, यहाँ आपको अपना स्टेट यहाँ आपको लिख देना है, यहाँ जो है आपको अपना पिन कोड यहाँ आपको लिख देना होगा।
आपने जो ऊपर एड्रेस लिखा है वही एड्रेस आप यहाँ लिखने वाले हैं, तो यहाँ आपको सेम एज करंट पे टिक कर देना होगा। जो आपने एड्रेस लिखा है ऊपर वही एड्रेस आपको नीचे यहाँ लिख देना है। एड्रेस लिख देने के बाद यहाँ आपको अपना सिटी लिख देना है, यहाँ आपको अपना स्टेट यहाँ लिख देना है और यहाँ जो है आपको अपना पिन कोड यहाँ आपको लिख देना होगा। फिर आप नीचे आएंगे तो यहाँ आप लिखा हुआ पढ़ सकते हैं declaration cum undertaking cum self certification. तो यहाँ जो है आपको इस डिक्लेरेशन को जरूर पढ़ लेना है। यहाँ आपको येस पे टिक कर देना है। यहाँ आपको अपनी पासपोर्ट साइज फोटो यहाँ लगा लेनी है। यहाँ आपको अपने सिग्नेचर यहाँ कर देने होंगे। यहाँ आपको प्लेस यहाँ आपको लिख देना है। डेट, आप जिस दिन इस फॉर्म को बैंक में जमा कराएंगे उस दिन की डेट यहाँ आपको लिख देनी होगी। फिर जब आप नीचे आएंगे आठवें कॉलम पे तो यहाँ आप लिखा हुआ पढ़ सकते हैं फॉर ऑफिस यूज। ये जो नीचे का पोर्शन है ये बैंक के अधिकारी भरेंगे, इसमें आपको कुछ भी नहीं करना है। इसके बाद आपको चलना होगा नेक्स्ट पेज की तरफ। नेक्स्ट पेज पर आ जाने के बाद यहाँ आप लिखा हुआ पढ़ सकते हैं फॉर ऑफिस यूज ओनली। ये जो ऊपर का पोर्शन है ये बैंक के अधिकारी भरेंगे, इसमें आपको कुछ भी नहीं करना है। फिर आप नीचे आएंगे तो यहाँ आप लिखा हुआ पढ़ सकते हैं टाइप ऑफ अकाउंट। यदि आप सेविंग अकाउंट खुलवा रहे हैं तो यहाँ आपको सेविंग बैंक अकाउंट पे आपको टिक कर देना है। मोड ऑफ ऑपरेशन में आपको सेल्फ पे टिक कर देना है। सर्विस रिक्वायर्ड, आपको जो indianbank से सुविधा चाहिए आपको उस हिसाब से यहाँ टिक करना होगा। यदि आपको डेबिट कार्ड चाहिए तो यहाँ आपको येस पे टिक कर, आप डेबिट कार्ड के ऊपर जो नेम चाहते हैं वो नेम यहाँ आपको लिखना है। यदि आप डेबिट कार्ड नहीं चाहते हैं तो नो पे टिक कीजिए। चेकबुक की यदि आपकी सुविधा चाहिए तो यहाँ आपको येस पे टिक करना होगा। चेकबुक की सुविधा नहीं चाहिए तो नो पे टिक कीजिए। इंटरनेट बैंकिंग, यदि आपको इंटरनेट बैंकिंग की सुविधा चाहिए तो येस पे टिक कीजिए, नहीं चाहिए तो नो पे टिक कीजिए। एसएमएस अलर्ट की यदि आपको सुविधा चाहिए तो येस पे टिक कीजिए, नहीं चाहिए तो नो पे टिक कीजिए। फोन बैंकिंग सर्विस, यदि आपको फोन बैंकिंग सर्विस की सुविधा चाहिए येस पे टिक कीजिए, नहीं चाहिए तो नो पे टिक कीजिए। इसी तरीके से मोबाइल बैंकिंग की सुविधा चाहिए तो येस पे टिक कीजिए, नहीं चाहिए तो नो पे टिक कीजिए। पासबुक रिक्वायर्ड, यहाँ आपको येस पे टिक करना होगा। फिर जब आप नीचे जाएंगे ये फिक्स्ड डिपॉजिट वाला कॉलम फोर्थ, ये पांचवा column multi option deposit scheme और सिक्स छठा कॉलम रिक्योरिंग डिपॉजिट, ये वाले कॉलम्स आपको खाली छोड़ देने हैं। इसके बाद आपको चलना होगा नेक्स्ट पेज की तरफ। नेक्स्ट पेज पर आ जाने के बाद यहाँ आप लिखा हुआ पढ़ सकते हैं nomination form D A one nomination form, यानी कि यदि आपको कुछ हो जाए तो जो आपके अकाउंट में जो बैलेंस होगा वो किसे मिले। तो यहाँ जो है आपको अपना नेम यहाँ आपको लिख देना है। फिर आप यहाँ लिखा हुआ पढ़ सकते हैं nominate the following person to whom in the event of my death the amount of these deposits particulars of which are given below may be return by the Indian Bank. Indian Bank के जिस ब्रांच में आप अकाउंट खुलवा रहे हैं उस ब्रांच का नेम यहाँ आपको लिख देना है। आप नॉमिनी को पासबुक पे प्रिंट करना चाहते हैं तो यहाँ आपको टिक कर देना है। डिटेल ऑफ नॉमिनी, यहाँ जो है नॉमिनी की डिटेल यहाँ आपको भरनी होगी। यहाँ जो है आपको नॉमिनी का नेम लिखना होगा, यानी कि यदि आपको कुछ हो जाए तो जो आपके अकाउंट में जो बैलेंस होगा जिसका हम यहाँ नेम लिख रहे हैं वो उसको मिलेंगे। तो यहाँ जो है नॉमिनी का नेम यहाँ आपको लिख देना है। नॉमिनी का मोबाइल नंबर यहाँ आपको लिख देना होगा। रिलेशनशिप विद द डिपॉजिटर, यहाँ आपने जिसका नेम लिखा है उसके साथ आपका रिलेशनशिप क्या है वो यहाँ आपको लिख देना है। और नॉमिनी की एज क्या है वो यहाँ आपको लिखनी होगी। फिर आप नीचे आएंगे, यहाँ आप लिखा हुआ पढ़ सकते हैं सिग्नेचर ऑफ द एप्लीकेंट, यहाँ आपको अपने सिग्नेचर यहाँ आपको कर देना है। फिर आप नीचे आएंगे, Declaration cum undertaking cum self certification, आपको इस डिक्लेरेशन को ज़रूर पढ़ लेना है। डिक्लेरेशन को पढ़ लेने के बाद यहाँ आपको अपने सिग्नेचर कर देने हैं। यहाँ आपको प्लेस यहाँ आपको लिख देना है। डेट, आप जिस दिन इस फॉर्म को बैंक में जमा कराएंगे उस दिन की डेट यहाँ आपको लिख देनी है। फिर आप जब नीचे जाएंगे तो यहाँ आप लिखा हुआ पढ़ सकते हैं फॉर ऑफिस यूज। ये जो नीचे का पोर्शन है ये बैंक के अधिकारी भरेंगे, इसमें आपको कुछ भी नहीं करना है। इसके बाद आपको चलना होगा नेक्स्ट पेज की तरफ। नेक्स्ट पेज पर आ जाने के बाद यहाँ आप लिखा हुआ पढ़ सकते हैं टर्म्स एंड कंडीशन। आपको इन टर्म्स और कंडीशंस को जरूर पढ़ लेना है। टर्म्स और कंडीशंस को पढ़ लेने के बाद यहाँ आप लिखा हुआ पढ़ सकते हैं सिग्नेचर। यहाँ जो है आपको अपने सिग्नेचर यहाँ कर देने होंगे। यहाँ सिग्नेचर कर देने के बाद इसके बाद आपको चलना होगा नेक्स्ट पेज की तरफ। यहाँ आप लिखा हुआ पढ़ सकते हैं सेविंग बैंक रूल्स। आपको इन रूल्स को जरूर पढ़ लेना है। रूल्स को पढ़ लेने के बाद यहाँ आप लिखा हुआ पढ़ सकते हैं सिग्नेचर। यहाँ आपको अपने सिग्नेचर यहाँ आप कर देने होंगे। इसके बाद आपको चलना होगा नेक्स्ट पेज की तरफ। नेक्स्ट पेज पर आ जाने के बाद यहाँ आप लिखा हुआ पढ़ सकते हैं फॉर्म नंबर 60। मैं आपको एक बात बताना चाहूँगा, फॉर्म नंबर 60 को भरने की जरूरत जब पड़ती है जब पैन कार्ड ना हो तो। यदि आपके पास पैन कार्ड नहीं है तो बिना पैन कार्ड के किसी भी बैंक में अकाउंट खुलवाना काफ़ी मुश्किल हो जाता है। यदि आपके पास पैन कार्ड है तो आपको इन कॉलम्स को खाली छोड़ देना है। यहाँ जो है आपको अपना नेम यहाँ आपको लिख देना है। सिग्नेचर ऑफ डिक्लेरेंट, यहाँ जो है आपको अपने सिग्नेचर यहाँ आपको कर देने होंगे। प्लेस, यहाँ जो है आपको प्लेस यहाँ आपको लिख देना होगा। ये सारी चीज़ें आप इस फॉर्म में भर देते हैं तो आपको इस फॉर्म में और कुछ नहीं भरना है। मैं आपको एक और बात बताना चाहूँगा, आप जब इस फॉर्म को लेके जाएंगे तो साथ में जो है आप आधार कार्ड, पैन कार्ड की फोटोकॉपी और ओरिजिनल डॉक्यूमेंट ले जाइएगा और साथ में बैंक अधिकारी से पूछ लीजिएगा कि सेविंग अकाउंट के लिए कितना मिनिमम बैलेंस मेंटेन करना पड़ता है। और ये सारी चीज़ें आप डॉक्यूमेंट्स ले जाते हैं और ये मिनिमम मेंटेन बैलेंस का भी पूछ लेते हैं तो आपका ईजिली अकाउंट खुल जाएगा। तो आशा है दोस्तों अभी की वीडियो में मैंने आपको जो भी जानकारी दी है आपको पसंद आई होगी। वीडियो आयो पसंद तो यार लाइक जरूर कर देना, दोस्तों के साथ शेयर करना इस वीडियो को। और अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया Smartphonekey चैनल को तो प्लीज सब्सक्राइब करना Smartphonekey चैनल को, साथ ही घंटे को भी दबा देना आने वाली हर लेटेस्ट वीडियो की जानकारी के लिए। तो अभी की वीडियो में इतना ही, वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।